आज बात विहार का बेटा यानि सनफ विहार कहे जाने वाले मनीश कस्यप की करेंगे जी हाँ आज नौ मार्च है और आज चीके दिन मनीश कस्यप जैसे ही मंदार पत्रकार का जनम हुआ था नाम है मनीश कस्यप उर्फ तिरपुरारी कुमार तिवारी अगर बात पहचान की करें तो इनको किसी भी गलत काम में गलत आदमी से भरस्टाचारियों से भीर जाने में तंकोच नहीं होता है बीना डड़े निडरता से किसी भी फ्रस्टाचारियों से भीर जाते हैं जाहे बात सरक में धांदली की करे नालों में धांदली की करे ओस्पीटल में फ्रस्टाचार की करे या किसी भी फ्रस्टाचार के खिलाप भीरने में इनको कोई डर नहीं होता है बिहार के लोगों की अवाज बन चुके हैं मनीश कर से, बात इनके जनम अस्थान की करे, तो इनका जनम बिहार के बेतियां से 25 किलोमेटर दूर पस्चिमी चमपारन जीले के एक छोटे से गाउं डुमरी महनवा में 9 मार्च 188 को यानि आज के दिनी हुआ था, इनकी मा एक हा बोस वाइफ हैं तथा पिता आर्मी के जवान हैं, अगर इनकी सिक्षा की बात करें, तो इन्होंने सुले 22 सवित्री बिस सवित दाले से 2016 में सिविल इंजिनियरिंग की पढ़ाई पुरी की थी, इनके न्यूज लाइन में आने की अगर कहानी की बात करें, तो बहुत दिल जस्प है, जिसे जानकर आपको भी गर्व होगा, और आपको कहेंगे कि एक इनसान अपने राज्य के लिए, अपने समाज के लिए क्या क्या छोड़ सकता है, क्या क्या कर सकता है, आपको आगे हम बताएंगे, बने रहिएगा, वीडियो अच्छी लग रही हो, तो लाइक सकती है, बरसात की जिन को देखते हुए, इनके मन में चल रहा था, कि आखिर इस चीज को कैसे कम किया सकता है, भरस्टाचारियो के खिलाफ बोल कर जो कि वहाँ काम अच्छा रंग से नहीं करवा पाते हैं, सरकों की सरक तूट जाते हैं, इसको लेकर इन होने, निउज में कदम रखा, हाला कि यह वीडियो काफी साल पहले से बनाते आ रहे थे यूटूब पर, इनका पहले भी दो चैनल था, जिस पे 5 लाख सब्सक्राइबर थे एक पे, उसको भी टर्मिनेट कर दिया, यूटूब ने, एक और चैनल सार जिस पे 1 लाख 28,000 सब्सक्राइबर थे, उसको भी टर्मिनेट कर दिया, उसके बाद इन्होंने संच तक जोईन किया, साल 2018 में, इनका एक वीडियो वाइरल होता है, और पूरे बिहार में फैल जाता है, जिसके बाद यह पूरे पोपुलर हो जाता है, मनीश कस्यप ने अपने एक इंटर्व्यू में कहा था, कि बि इतनी तारिफ की कम है, हम भी उन से सीख सकते हैं, उनके पिता का नाम उलीव खुमार तिवारी है, जो कि आर्मी के जवान है, मनीश कस्यप की उम्र की अगर बात करें, तो वे 9 मार्च को 34 साल के हो चुके है, लेकिन उन्होंने इस बिहार के लिए अपनी साधी तक आज तक नहीं कि उनके एक छोटे भाई भी हैं जिनकी साधी हो चुकी है मनीश कश्यब बोलते हैं कि हम जैसे करांतिक कारी लोगों से अखिर अपनी बेटी की साधी करेगा कौन है अबनीश करस्यब की एगर सिच्छा की बात करें तो इस्ते नियुकंश बताया और उसके बात से वे पॉपूलर होते गए, होते हैं सच दिखाना काम है कर कर बोलते हैं जहाँ भी बोलते हैं वहाँ एक भरस्टचारियों के मन में डर पैदा कर देदा मनिश कर सहर वैसे के जैसे उपर कई मुखद корабि भी हो चुकत हैं फोकी सरकारी काम मेंगा डालने के और भी कई रोप लग met two separate ज्यादा उनको सरकारी काम में बाधा डालने का रोप लगा है क्योंकि वे समाज के लिए किसी भी सरकारी काम में भीड़ कर उसको सही रंग से करवाने का प्रयास करते हैं अगर उनके राजनेतिक करियर की बात करें तो उन्होंने चट्पटिया बिधान सबाद शेतर से 2020 बिहार बिधान सबाद से निर्दलिये प्रत्यासी के रूप में उन्होंने चुनाव लगा उनको कूल 9000 भोट मिले थे वे तिसरे अस्थान पर रहे थे चट्पटिया बिधा उन्होंने लाइव जा करके वहां उस कंपणी में क्योंकि वह भाइक नहीं थी उन्होंने इस तरह से गाली ग्लोज किया था जिसको लेकर बिहार में काफी बवाल भी हुआ था काफी लोगों ने बिरोज भी गिया था लेकिन कोहीं न कहीं मनीस्त चप सही थे तो कि अगर प्रमान पत्र बनाने के लिए एक गरीब इंसान को बार बार पैसे के लिए फोर्स किया रहा था दोराया जा रहा था वहां भी मनीस्त कर्षप ने जा करके लाइब रिपोटिंग किया था जिसकी पूरे बिहार भर में चर्चा रही थी और काफी लोगों ने पसंद थिया बात करें मनीस्त कर्षप के अंदाज की तो वे कहते हैं कि जिन्दगी में एक नएक दिन मरना ही है तो फिर डढ़ने वाली बात आती ही कहां से है कोई भी पत्रकार उन से अगरे सवाल करता है इंटर्व्यू में कि आपको डढ़ नहीं लगता तो वे बूस्या हो जाते हैं और कहते हैं कि डढ़ना क्या जब आए है धरती पर भी गास करवा कर रहेंगे संच के साथ खरे रहेंगा मर जाएंगे तो मर जाएंगे ऐसे हैं म निजकोस्टे